जिला विधिक सेवा प्राधिकरण दुर्ग की तरफ से संविदात्मक भर्ती के लिए एक विज्ञापन जारी किया गया है। इस विज्ञापन की हम चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो पीरियड। ज़ीरो पीरियड की ये वीडियो जिला विधिक सेवा प्राधिकरण दुर्ग के एक विज्ञापन को लेकर है और ये विज्ञापन जारी किया गया है 4 अगस्त 2023 की डेट पर और इस पर आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है 21 अगस्त 2023 शाम 5 बजे। इसके पहले कि आप इसकी पूरी प्रक्रिया समझें, मैं आपको बता दूँ कि आवेदन पत्र जिला विधिक सेवा प्राधिकरण सिविल लाईन गौरव पथ न्याय सदन के कार्यालय में रखे ड्रॉप बॉक्स के माध्यम से ही स्वीकार होंगे। कहने का मतलब ये है मेरा कि आप अगर ऑनलाइन भेज रहे हैं, मेल से भेज रहे हैं, कुरियर से भेज रहे हैं या स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज रहे हैं, तो ऐसे आवेदन वो स्वीकार नहीं कर रहे हैं। उन्होंने आवेदन स्वीकार करने के लिए एक प्रक्रिया अपनाई है जिसके तहत एक ड्रॉप बॉक्स वहाँ पर रखा हुआ है। ये कार्यालय है जिला विधिक सेवा प्राधिकरण सिविल लाईन गौरव पथ पर, और वहाँ पर जाकर के उस ड्रॉप बॉक्स में आपको अपना एप्लीकेशन ड्रॉप करना है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। आगे हम समझते हैं किस किस तरह के पोस्ट हैं और क्या इसकी रिक्वायरमेंट है। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली तथा छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर के दिशा निर्देशों के परिपालन में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण दुर्ग में स्थापित legal and defence council system कार्यालय के क्रियान्वयन के लिए लीगल एंड डिफेंस काउंसिल में स्टाफ की नियुक्ति जो कि संविदात्मक होगी, एक वर्ष की होगी और इसके लिए अर्हता प्राप्त भारतीय नागरिकों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तीन कैटेगरी के पोस्ट उन्होंने बताए हैं, office assistant oblique clerk, रिसेप्शनिस्ट cum data entry operator, in bracket it is written typist, फिर ऑफिस प्यून, और तीनों में एक एक पद हैं। तीनों कैटेगरी में एक एक पोस्ट है। तीनों कैटेगरी के जो पोस्टिंग होनी है वो संविदा रूप में होनी है, इस बात का ध्यान रखें। संख्या के बारे में ज़रूर इन्होंने नीचे लिखा है कि पदों की संख्या परिवर्त अपरिवर्तनीय है। परीक्षा तिथि में परिवर्तन करने का अधिकार जिला न्यायाधीश आब्लिक अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकरण दुर्ग के पास सुरक्षित होगा और भर्ती प्रक्रिया या चयन प्रक्रिया में किसी प्रकार की शंका, अनियमितता, शिकायत, विवाद, इस तरह का कोई भी बात होता है तो उसके लिए अंतिम निर्णय चयन समिति का होगा जो सर्वमान्य होगा।
अब आइए बात कर लें सैलरीज की। ऑफिस असिस्टेंट यानी कि ऑब्लिक क्लर्क की जो सैलरी है वो बीस हज़ार रुपये लिखी गई है। रिसेप्शन, रिसेप्शनिस्ट कम क्लर्क की जो सैलरी है वो सत्रह हज़ार है। ऑफिस प्यून की सैलरी बारह हज़ार है। ये सैलरी एकमुश्त है, वेतनमान जो दिया गया है वो एकमुश्त है और प्रति माह इतनी ही आपको पर्क्स मिलेंगे। भर्ती की जो पात्रता की शर्तें हैं वो आप समझिए। Educational qualification for office assistant. Office assistant यानी कि क्लर्क के लिए आपको ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। Basic work processing skill and the ability to operate computer and skill to feed data, मतलब कंप्यूटर में आपको काम करने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपका कौशल इतना होना चाहिए कि आप चीज़ों को डील कर सकें विद द कंप्यूटर. आपकी अच्छी टाइपिंग स्पीड हो with proper setting of petitions, ability to take dictations and prepare files for presentation in the courts. Court में प्रस्तुत करने के लायक आपके पास प्रिपेयर करने का, फाइलिंग को प्रिपेयर करने का, डिक्टेशन लेने का, ये सब एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। आप में ये स्किल होना ज़रूरी है। File maintenance and processing knowledge का। अब रिसेप्शनिस्ट कम डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन ही लिखा गया है। Excellent verbal and written communication skill होना चाहिए, word and data processing ability होनी चाहिए, ability to work telecommunication system जैसे टेलीफोन, फैक्स, स्विच बोर्ड्स, इस पे सब में काम करने का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। Proficiency with good typing speed, ये भी आपके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन में लिखा हुआ है। जो तीसरा पोस्ट है जिसे ऑफिस प्यून का नाम दिया है, इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फिफ्थ क्लास का मिनिमम है। ट्वेल्थ क्लास के से अधिक अगर आपकी योग्यता है तो आपके आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखें। मतलब जो लोग, जिन लोगों की अधिकतम क्वालिफिकेशन बारहवीं है वही लोग आवेदन करें। आपका चरित्र अच्छा होना चाहिए, मैं मेंटली और फिजिकली फिट होना चाहिए और ड्यूटीफुल होना चाहिए, ओबीडियंट होना चाहिए। अगर आपने कुछ स्किल का कोर्स किया हो या आपके पास कोई सर्टिफिकेट हो तो उसे अटैच कर दें। स्किल जब मैं कह रहा हूँ तो ड्राइवर है, कुक है, माली, इलेक्ट्रीशियन, बढ़ई, प्लम्बर, इस तरह का कोई अनुभव हो तो उसको प्राथमिकता दी जाएगी। प्रत्येक आवेदक अपने आवेदन पत्र में अपने समस्त शैक्षणिक योग्यता और अन्य संपूर्ण जानकारी प्रस्तुत करेंगे। इस आशय का एक घोषणा पत्र प्रस्तुत करेंगे। आवेदक द्वारा शैक्षणिक योग्यता के संबंध में दी गई जानकारी अपूर्ण अथवा असत्य पाई जाती है तो चयन प्रक्रिया के किसी भी प्रक्रम में उनकी नियुक्ति निरस्त कर दी जाएगी। आयु सीमा वगैरह की शर्तें इसमें लिखी है 18 से 35 साल की।
और इसके अलावा इसमें और कोई बात अगर मुझे दिख रही हो तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। मेरा ख्याल है इसमें और उतना कोई महत्वपूर्ण बात मुझे नहीं लग रहा है। आवेदन पत्र भेजने के तरीके को एक बार फिर से स्पष्ट कर दूँ। जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र समय समयावधि में कार्यालय में प्राप्त होगा, उनकी छटाई होगी और उसके बाद पात्र अपात्र अभ्यर्थियों की सूची जिला एवं सत्र न्यायालय दुर्ग की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। वहाँ से आप अपनी लिस्टिंग में नाम देख लेंगे और फिर दावा आपत्ति की अंतिम तिथि का तक आप दावा आपत्ति कर लेंगे। उसके बाद फिर आगे का प्रक्रिया जो है वो शुरू किया जाएगा। जब दावा आपत्ति का निराकरण हो जाएगा तो अभ्यर्थियों को, आवेदकों को एक रोल नंबर आवंटित किया जाएगा और उस आवंटित रोल नंबर में नाम, पिता, पति का नाम, पता सहित एक सूची जो है वो पूरी जिला एवं सत्र न्यायाधीश दुर्ग की website D court E court Durg में अपलोड कर दी जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। आगे इसमें और कोई महत्वपूर्ण बात मुझे नज़र नहीं आ रही है। हाँ, ये आगे लिखते हैं, अभ्यर्थियों की संख्या अधिक होने की स्थिति में कौशल परीक्षा एक से अधिक पाली में ली जा सकेगी। आ, ये भी बात इन्होंने लिखी। आवेदन पत्र आप कैसे प्रस्तुत करेंगे इसको एक बार फिर से समझा दूं मैं। आवेदन पत्र विज्ञापन के साथ संलग्न प्रारूप में प्रस्तुत किए जाएंगे। पूरी तरह से भरा हुआ आवेदन इक्कीस आठ दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे तक बंद लिफाफे में सारे दस्तावेजों के साथ, जो पता मैंने पहले बताया, एक बार मैं फिर आपको वो पता बता दूं। जिला सेवा विधिक सेवा सेवा प्राधिकरण, सिविल लाईन, गौरव पथ, न्याय सदन, इस कार्यालय में ड्रॉप बॉक्स में डाल दिए जाएं। अन्य किसी माध्यम से प्राप्त आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। अगर आप ये पूरा विस्तृत विवरण जानना चाहते हैं, इस पीडीएफ को देखना, समझना, पढ़ना चाहते हैं, तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर लें, या फिर दुर्ग के ई कोर्ट की वेबसाइट पे जाएं या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की वेबसाइट पे जाएं और वहाँ से आप इसे चाहें तो डाउनलोड कर लें। कुरियर से ना भेजें, ईमेल से ना भेजें, फैक्स से ना भेजें। एक बार फिर बिंदु क्रमांक पाँच में उन्होंने आपको चिन्हांकित किया है। बिना हस्ताक्षर, फोटोग्राफ और दस्तावेज के अभाव में भी आपका आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। स्वप्रमाणित पासपोर्ट फोटो हो, रंगीन फोटो हो, पहचान के तौर पर आधार कार्ड की स्वप्रमाणित छाया प्रति भी संलग्न करें। ये सारी जानकारी आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगी। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देता हूँ। आवेदक को चाहिए कि विज्ञापन में दिए निर्देशों और आवेदन पत्र में वांछित सभी जानकारी सावधानीपूर्वक पढ़कर भरें, त्रुटि न करें। और जो चयन विधि है उस पर एक छोटा सा हम जानकारी ले लें। रिसेप्शनिस्ट सह डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो चयन प्रक्रिया होगी उसमें पहले चरण में प्राप्तांकों के आधार पर एक वरीयता सूची बनेगी और जो जारी पद है उसमें 30 गुना अभ्यर्थियों को स्नातक के प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट में स्थान मिलेगा।
दूसरा चरण जो होगा वो कौशल परीक्षा का होगा। ये जो कौशल परीक्षा होगी वो ढाई सौ अंकों की होगी और उसके बाद इंटरव्यू होगा वो सौ नंबर का होगा। ढाई सौ शब्द आपको मिलेंगे हिंदी गद्यांश के और दस मिनट का सीमा, दस मिनट की समय सीमा मिलेगी। शुद्धता से कंप्यूटर में आप टाइप करेंगे और हर त्रुटि के लिए आधा अंक आपका काटा जाएगा। Heading, bold, paragraph setting, table तथा टाइप की गई प्रत्येक अशुद्धि के लिए भी अंक कटेंगे। ये पूरी जो कौशल परीक्षा की प्रक्रिया है Ubuntu Linux, Libre Office, Windows OS और एम एस वर्ड में लिया जाएगा। अगर आप स्टेनोग्राफर की योग्यता रखते हैं तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी। तत्संबंध में अधिकृत प्राधिकारी संस्था का प्रमाण पत्र आवेदन पत्र के साथ संलग्न करें। अगला जो क्रम है वो रिसेप्शनिस्ट सह डाटा एंट्री ऑपरेटर का है। इसके लिए कौशल परीक्षा ढाई सौ अंकों की होगी, साक्षात्कार सौ अंकों का होगा। ढाई सौ शब्द आपको मिलेंगे हिंदी गद्यांश के, दस मिनट की समय सीमा मिलेगी, आधा अंक हर एरर के लिए काटा जाएगा। Heading, bold, paragraph setting, table और टाइप की प्रत्येक अशुद्धि के लिए अंक आपके काटे जाएँगे। सिस्टम यहाँ भी वही बताया गया है कौशल परीक्षा का, Ubuntu Linux, Libre Office, Windows OS, MS Word. Merit सूची जो होगी वो कौशल परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर होगी, वर्गवार होगी और चयन हेतु अभ्यर्थी वरीयता सूची में समान अंक प्राप्त होने की स्थिति में जन्मतिथि के आधार पर जो वरीयता होगी उसे आमंत्रित किया जाएगा। कौशल परीक्षा के प्राप्तांक के मेरिट सूची के अनुसार रिक्त पद से पाँच गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा और यह साक्षात्कार सौ अंक का होगा। सबसे अधिक अंक प्राप्त करने वाले का चयन किया जाएगा और चयन हेतु अभ्यर्थी वरीयता सूची में समान अंक अगर आ रहा हो तो जन्मतिथि को ही आधार बनाया जाएगा। अब आते हैं कार्यालय भृत्य के लिए रिक्त पदों की जो उचित पाए जाने वाले आवेदन पत्रों की संख्या को देखकर 30 गुना अभ्यर्थियों को पांचवी के प्राप्तांक प्रतिशत के आधार पर वरीयता क्रम में तैयार सूची के आधार पर बुलाया जाएगा। साक्षात्कार इनका होगा सौ अंकों का। साक्षात्कार के बाद वरीयता सूची बनाई जाएगी और जैसा मैंने पहले कहा कि वरीयता सूची पे अगर एक समान हो जाते हैं अंक तो हाँ, उम्र को आधार मान करके चयन किया जाएगा। एक और बात नोट करें, अगर आपने पांचवी कक्षा में ग्रेड सिस्टम से पढ़ाई की है तो ये अभ्यर्थी की जिम्मेदारी है कि स्कूल में जाकर के उस ग्रेड को प्राप्तांक में कन्वर्ट करवा ले और उसका एक स्वप्रमाणित प्रतिशत का प्रमाण पत्र प्राप्त करके स्वप्रमाणित दस्तावेज निर्धारित आवेदन प्रारूप के साथ संलग्न करें।
लिखित परीक्षा, कौशल परीक्षा, साक्षात्कार, ये सारी चीज़ों का योग कर अंकों के आधार पर मेरिट सूची बनाई जाएगी और उसे फिर आपको छत्तीसगढ़ राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण बिलासपुर को भेजा जाएगा। फिर वहाँ से अनुमोदन के बाद ये सूची Durg dot D code dot G O V dot in में अपलोड कर दी जाएगी। प्रतीक्षा सूची परिणाम घोषित होने के एक वर्ष तक प्रभावशील रहेगी, ये बात भी इसमें लिखी हुई है। जब आपका चयन हो जाएगा, चयनित उम्मीदवारों को इस आशय का घोषणा पत्र प्रस्तुत करना होगा कि उनके विरुद्ध कोई किसी तरह का आपराधिक प्रकरण नहीं है और फिर जिला चिकित्सालय दुर्ग के चिकित्सा बोर्ड के द्वारा स्वास्थ्य प्रमाण पत्र फिटनेस सर्टिफिकेट आपको प्राप्त करना होगा। और कोई बात अगर इसमें लिखी हो तो मुझे नहीं नज़र आ रही है। आगे ये ज़रूर है कि आपको आवेदन पत्र का प्रारूप मैं दिखा दूँ। ये आवेदन पत्र का प्रारूप है, आप देख पाएंगे। आवेदित पद का नाम आपको लिखना है, फिर अपना नाम लिखना है, अपना नाम इंग्लिश के कैपिटल लेटर्स में लिखना है, लिंग लिखना है पुरुष महिला, पिता पति का नाम, जन्मतिथि अंकों शब्दों में, आयु लिखना है, एक सात दो हज़ार तेईस के हिसाब से आप कैलकुलेट कर लें और उसके बाद आयु आयु आपकी जितनी बनती है, जितना वर्ष जितने माह जितने दिन का वो लिखें। स्नातक में आपके प्राप्तांक का प्रतिशत लिखें और रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन का नंबर लिखें। राष्ट्रीयता, पत्र व्यवहार का पता, स्थायी पता अगर उनसे अलग हो तो रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन और उसका एक स्वप्रमाणित प्रतिलिपि संलग्न करें, मतलब एक फोटोकॉपी कर लें और उसको अटेस्टेड कर दें, सेल्फ अटेस्टेड। और ये जो नंबर का कॉलम बना हुआ है वहाँ पे नंबर का कॉलम लिख दें, रोजगार कार्यालय का नाम लिख दें। अगर विवाहित है तो हाँ, नहीं तो नहीं लिखें। विवाहित हैं तो विवाह की तिथि लिखें और फिर उसके बाद एक कॉलम बना है परीक्षा का नाम, उत्तीर्ण होने का वर्ष, विश्वविद्यालय का नाम, विषय, प्राप्तांक, पूर्णांक और प्रतिशत, इसको आप पूरा भर दें। फिर कार्य अनुभव अगर आपके पास है तो उसे मेंशन करें। अगर शासकीय अर्धशासकीय संस्था में काम करते हैं तो हाँ लिखें, और अगर काम कर रहे हैं तो उसका एक एनओसी यानी कि अनापत्ति प्रमाण पत्र इस अभ्यावेदन के साथ संलग्न कर दें। अगर कोई न्यायालय में लंबित प्रकरण हो तो उसकी जानकारी दें, अपना मोबाइल नंबर लिखें और सारे डॉक्यूमेंट्स को अटैच कर दें। इस आठ इन्होंने लिस्टिंग दी है, अगर इससे ज़्यादा हो तो सीरियल नंबर आप आगे बढ़ा दें। आपको सेल्फ अटेस्टेड कर देना है सारे डॉक्यूमेंट्स को, ये भी लिखा है। बिना हस्ताक्षर के आवेदन पत्र पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। आखिर में घोषणा पत्र देनी है, अपना नाम, हस्ताक्षर, ये सब कुछ करके आपको ये आवेदन भेज देना है, जो पता मैंने आपको पहले बताया है।
तो मित्रों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी स्पष्ट हो गई होगी। सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में पूरे विस्तार से आपके साथ डिस्कस किया है। और साथ में ये बात भी आपको बता दूं मैं कि आप अगर ये पूरा पीडीएफ समझना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक को आप क्लिक कर लें, वहाँ से पूरा पीडीएफ आप डाउनलोड कर पाएंगे। शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर विराम दे रहा हूँ। आगे हम आपसे नई इन्फॉर्मेशन के साथ फिर मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।